नमस्कार बहुत स्वागत है आपका स्पेशल रिपोर्ट में मैं हो रिनू नेतन न्याहों को इरान से एक बहुत बड़ा जटका लगा है इरान में रहने वाले यहूदी अब इसराइल से लड़ने को तयार हैं दुनिया में बहुत कम लोग जानते होंगे कि इसराइल के अबादी इरान में रहती है और यहां एक यहूदी सांसत भी है अब इसराइल के प्रधान मंत्री नेतन न्याहों को धंकी दी है और कहा है कि अगर इरान पर हमला करने की कोशिश की तो इसराइल का वजूद ही मिटे जाएगा इसराइल को मिचा देगा इरान का यहूदी लड़ा का 1 अक्टूबर 2024 को 2000 बलिस्टिक मिसाइलों से हमला करने वाला इरान क्या इसराइल पर फिर भैंकर हमले करने जा रहा है ऐसे दावे क्यों किये जा रहे हैं कि इरान के सवर्थन में यहूदीयों का एक वर्ग इसराइल का वजूद मिटानी की तैयारी में जूट गया है क्या वाकई इरान के सुप्रेम लिडर अली खामनई के पास यहूदी ब्रिगेड है जो इसराइल का वजूद मिटा सकती है यह दावे और कयास इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि इरान में एक यहूदी सांसद ने ऐसा बयान दिया है जिसने प्रधान मंतरी नेतनियाहू के साथ साथ रक्षा मंतरी योग गैलन्ट और इसराइल के टॉप कमांडों के होश उड़ा दिये हैं इरान के इस एहूदी सांसद का नाम हुमायू सामेह या नजफाबादी है जिसने प्रेस ट्रीवी पर बहुत बड़ा दावा कर दिया है खाम नहीं की यहूदी ब्रिगेड नेतनियाहू से लेगी बदला इरान में एक यहुदी सांसद हिमायू सामेह या नजभाबादी ने इसराइली प्रधानमंत्री वे नियामिन नेतनियाहू को धमकी देते हुए एक एक अक्टूवर को भली मिसाइल हमले के जबाब में अगर शिया देश एरान पर इसराइल हमला करता है तो ये नेतनियाहू सरकार के मुर्खता साबित करने वाला कδम साबित होगा यहुदी सांसद हुमाईू ने नेतनियाहु सरकार को चेताउनी देते हुए प्रेस टीवी पर कहा है कि इसराइल को एक बार फिर से एरान नया हमला करके चौका सकता है हुमाईू नस्वाबादी ने यहां तक दावा किया है कि इसराइल के वज़े से पूरे पर्श्रिम एशिया में चौतर फा युद्ध शुरू हो सकता है कई लोगों के दिमाग में सवाल कौद रहा होगा कि इरान में यहुदी कहां से आगे हैं और यहुदियों के कट्टर दुश्मन माने जाने वाले इरान का साथ यहुदी क्यों देंगी हम आपको एक चौकाने वाला आंकडा दिखाते हैं जो साबित करता है कि इरान में मौजूद यहुदी पूरी तरह से इरान के सुप्रेमिलिटर अली खामनेई के वफादार हैं वो जितनी महब्बत अली खामनेई से करते हैं उससे कही जादा नफरत इरान के यहुदी ने तन्याहू और इसराइल से करते हैं जरा देखिए इस वक्त इरान में कितने यहुदी रह रहे हैं साल 2022 में जारी हुए आंकडों के मताविक अरान में इस वक्त 9200 से जदा यहुदी रहते हैं पश्चमे अश्या में इसराइल के बाद सबसे जदा यहुदी इरान में ही रहते हैं 1948 तक एरान में एक लाक यहुदी रहा करते थे लेकिन बदले हालातों की वजह से अब एरान में 9200 यहुदी बचे हैं एरान में रहने वाले यहुदीों को एरान का वफादार माना चाता है इसलिए इरान के यहुदी सांसद हुमायू सामेह याह नजफाबादी दावा कर रहे हैं कि इरान को इसराइल नहीं हरा पाएगा इरान का खुर्रम चैलेंज जी हाँ इरान की चौथी पेड़ी के खुर्रम शेहर मिसाइल के आने के बाद से ही इरान का कॉंट्विडन्स हाई है इरान की हाइपरसोनिक मिसाइल की ताकत भी जोड़ है जिसके आगे कभी कभी आयरेड डोम भी नाकाम हो जाता है खामनेई का खुर्म चैलेंज इरान को हराने वाला पैदा नहीं हुआ एक अक्टूबर को इसराइल पर मिसालों की बारिश करने वाले खामनेई भी अब आर पार की जंग करने को आमादा हो चुके हैं मिडलिस्ट के दावों के मताबिक इरान को लग रहा है कि अगर इसराइल पर जल्दी ही दोबारा अचैक नहीं किया तो इसराइल इरानी सेना के टॉप कमांडर और नेताओं को भी उसी तरह से टारगेट किलिंग कर सकता है जैसे हमास और हिजबुला के धाकर नेताओं और कम बारा हमला कर सकता है अब आप जरा ये जान लीजिए खामनई मिसालों से ही इसराइल पर हमला करने पर क्यों उतारू है इरान का जरा ये वीडियो देखिए इस वीडियो के बारे में इरान का दावा है कि ये सुरंग बंकर जमीन से 500 मीटर की गहराई में एक पहाड़ी के नीचे मौजूद है इस सुरंग बंकर में इरान के एफ-4 फैंटम जेट से लेकर क्रूज बलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाईलों को साफ देखा जा सकता है इस वीडियो में ये भी दिखाया गया है कि इरान की मिसाईलें जबरदस्त हमला करने जा रही हैं इरान की ये मि स्टेटिक और इंटेनेशनल स्टेडिज यानी CSIS में मिसाईल ट्रेट पोजेक्ट की 2021 की रिपोर्ट के मताबिक इरान के पास हजारों बलिस्टिक और क्रूज मिसाईले हैं जिनकी रेंज अलग अलग है इसी साल अप्रैल 2024 में इसराइल पर किये गए इरान के पहले हमले के बाद इरानी नियूज आउटलिट ISNA और दे इरान प्रेमियर के जर्य इरान की मिसाईल श्रम्ता के बारे में जानकारी दी थी जिसमें इरान के ऐसी नौ मिसाईलों को दिखाया गया था जो इसराइल को पूरी तरह से तबाह कर सकती हैं और इरान ने ऐसा करके भी दिखा हम आपको बता दियें कि अमेरिकी वाई उसेना के जर्रल केनेथ मेकेंजी ने दो हजार तेईस में कॉमरिस को बताया था कि एरान के पास तीन हजाद से जादा बलिस्टिक मिसाईले हैं ये रिपोर्ट ढ़ाई साल पहले की है अब तो और भी जादा बलिस्टिक मिसाईले इरान के पास हो सकती हैं कुछ रिपोर्ट में तो यहां तक दावा किया गया है कि इरान के पास दो लाग से जादा मिसाईले हैं जो इसराईल को आसानी से तबाह कर सकती हैं इरान की सबसे नए मिसाईलों में मीडियम रिंज की बलिस्टिक मिसाईल खुरम शहर ने इसराईल के होश उड़ा दिये हैं इरान के खुरम शहर के नाम पर बनी खुरम शहर मिसाईल के रिंज 2000 किलो मिटर है खुरम शहर मिसाईल की स्पीड 9878 किलो मिटर प्रती घंटे से 19756 किलो मिटर प्रती घंटे के बीच है जो इसराईल पर बहुत भारी सावित हो सकती है वह यह शहाब थ्री मिसाईल की रेंज 1300 किलो मिटर है जो 8640 किलो मिटर की रफतार से हमला करती है जबके शहाब चार की रेंज दो हजार किलो मीटर जो धुनी से तीन गुना रफ़तार से हमला करती है इमाद की रेंज एक हजार साथ सो किलो मीटर है इसकी स्पीड का खुलासा नहीं किया गया है जबके एरान के हाईपोसोनिक मिसाईल फता मिसाईल के अधिक्तम स्पीड 16,000 किलो मीटर प्रती घंटे होती है ये मिसाईल हाईपोसोनिक गती से उडान भरती है फता मिसाईल साउंट की चाल से पांच गुना तेज रफ़तार से उडान भरती है इसके अलावा इरान की इमाद और गदर मिसाइल ने इसराइल पर पहले चरण का हमला करके इसराइल को चौका दिया था वही इरान के Khayber शेकर ने इसराइल के तीन सेन्य अड्डो को एक अक्टूबर के दिन जब्रदस्र नक्सान पहुँछाया था वही इरान के हज कासिम मिसाइल भी इसराइल के ताबूत में आखरी किल ठोक सकती है हज कासिम की रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के मिसाइल हमले के भीसर खत्रे को देखते हुए अमेरिका और इसराइल ने युद धस्तर पर रणनीती तयार की है सूतरों के मुताबिक अमेरिका और इसराइल में एक सीक्रेट डिल हुई है जिसके तहट इसराइल फ्रंट पर रहकर इरान के अंदर हमले करेगा और अमेरिका इरान के अंदर ग्रिह युद्ध की आग भढ़काएगा अमेरिका और इसराईल ने मिलकर इरान के खिलाफ इस टू फ्रंट वार की तयारी पूरी कर ली है 10 अक्टूबर को देर रात इसराइली सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक हुई इस सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक में इरान पर हमलों के मुद्दों पर वोटिंग हुई पूरी कैबिनेट ने इरान पर हमले का समर्थन किया है इस बैठक को एरान पर हमलों से पहले अंतिम बैठक कहा जा रहा है संकेत साफ है कि इसराइल के प्लैन में अब कोई बदलाव नहीं होने वाला है इसराइल के रक्षा मंत्री योग गैलन्ट ने सबसे विनाशक संकेत दिये हैं गैलन्ट ने कहा है कि स्वर्गे के दौर खुल चुके हैं सही समया चुका है इस बयान का मतलब माना जा रहा है कि इसराइल इरान के परमालों सेयंत्रों पर हमले करने वाला है इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि प्रॉक्से इरान के हाथ पैर है अब इने काटने के बज़ाए इनका सिर्क चलने का वक्त आ चुका है इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा है एरान क्योंकि एरान की वज़े से ही इसराइल को साथ फरंट पर जंग लड़नी पड़ रही है इसराइल को लिबनान, गाजा पर्टी, इराक, वेस्ट बेंक, सीरिया, यमन और इरान से जंग लड़नी पड़ रही है इन सब का शक्ती किंद्र तहरान है और अगर तहरान को खत्म कर दिया गया तो इसराइल के इन दुश्मनों की ताकत अपने आप खत्म हो जाएगी अब देखना होगा इरान इसराइल पर पहले बड़ा हमला करता है या फिर इसराइल इरान का वही हाल करेगा जो गाजा और लिबनान का इस वक्त हो रहा है इसराइल ने लेबनान के बार्जा में बहुत बड़ा हमला किया इडियाफ की एर्स्ट्राइक में कई बहु मंजराय मारते जमी दोस हो गई तो बहुत दक्षणी लेबनान के नकौरा में भीषण लड़ाई चारी है दक्षण लेबनान में तनात सायुक्त रास्ट की शांती सेना के हेड़क्वाडर पर भी हमला हुआ और यहां तनात एक जवान को भी गोली लगी वार जोन की तरह ही डिरावना अपडेट इरान से आया है जहां इरान इस्राइल ने एक नई तरह का हमला शुरू कर दिया है झालब कर दिया है एक अक्तूबर को इरान ने जहां टार्गेट सेट किये थे वही पर 200 मिसाइले गिरी, फटी और इसराइल धुआ धुआ हो गया लेकिन अब खामनेई के ओर्डर पर मिसाइले जिस लोकेशन पर हमला करेंगी इसकी कोई गारंटी नहीं है क्योंकि बटन दबने के बाद इनी मिसाइलों को इसराइल कंट्रोल में लेकर टार्गेट सेट कर सकता है ये तो बिलकुल ताज़ुब की बाद है लेकिन याद करिए कि कैसे बेरूत में हिजबुल्दा लड़ाकों के पेजर फटने लगे थे कैसे उनके वाके टॉकी बंबन गए थे इसराइल इरान को भी उसी तरह दहला सकता है इसकी रिहलसल हो गई है इसराइल हमास और हिजबुल्दा के बाद तीसरे नमबर पर तहरान का दहलाना तै है इसराइल से दुश्मनी कितनी भारी पड़ती है ये गाजा के इन तस्वीरों से समझी है यहाँ पर एर स्ट्राइक हुई है ये आप देख सकते हैं अभी लोग जो जखमी होए है उनको निकाला जा रहा है एक रिस्क्यू उपरेशन चलाया जा रहा है लगातार इसराइल की तरफ से हमले किये जाना है और हिजबुल्ला भी लगातार इसराइल पर नौर्थ के साइड से हमले कर रहा है तो फिलाल ये जो आप इरिद गित देख रहे हैं ये रिलीफ इंड रिस्क्यू उपरेशन की टीमे हैं जो यहां पर अभी पहुँची है अभी ये क्या पना मुश्किल है कि अंदर क्या हुआ है लेकिन यहां से ये है ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट शुकरवार रात से उठा जबालिया में बारूदी जलजला अब जाकर शान्त हुआ लेकिन इसकी चपेट में आकर 22 लोग बेमौत मारे गए नब्बे की जिंदगी दाउं पर लगी है इसराइल इसी तरह वेस्ट बैंक में हमास को बेहरहमी से फीट रहा है लेकिन राफ़ा में कासिम ब्रिगेट जोरदार पलटवार करने लगी है कासिम ब्रिगेट ने इसराइल के दो टैंक और बुल्डोजर के चीथलो उड़ा दिया है अलजनैना इलाके में यासीन 105 अंटी आर्मर विस्पोटक गोले का इस्तमाल करके इसराइली सेना के दो मरकावा टैंक और एक D9 बुल्डोजर को बर्बाद किया गया है अलगी हमास और हिजबुल्ला दोनों को तहरान से आई अलर्ट ने सन कर दिया है एरान में 11 अक्तुबर को कुछ ऐसा हुआ जिससे एरान की मिसाईल लॉंच तो होगी लेकिन भटेगी वहाँ जहां नेतन याहू चाहेंगे इस बुल्ला के रॉकेट उड़ेंगे लेकिन भटेंगे वहाँ जहां इसराइल के आर्मी तै करेगी हमास और हूती के हत्यारों का यही हाल होने वाला है इसराइल के दुश्मन अब अपने ही हत्यारों से जलेंगे नेतर याहू ने साइबर युद्ध शुरू कर दिया है इसराइल हाइटेक लडाई से सभी दुश्मनों का सफाया करने जा रहा है पहले घजा, फिर बेरूद, और अब तेहरान का नंबर इसराइल के टार्गेट सेट है, टाइमिंग फिक्स है, तबाही का लेवल भी लॉक है एक एकर दुश्मनों का सफाया, शेहरों की बरबादी, दुश्मन ग्रुप की पूरी लीडर्शिप का खादमा नेतर याहू ने हमास और हिजगुला को जिस तरह खुचला है, उससे भी खौफनाक अंजाम इरान को भुगतना पड़ सकता है इसका ट्रेलर 11 अक्तूबर को इसराइल ने दिखा दिया है, शनिवार को इरान की वार्ड लाइफलाइन हैक कर दी गई थी इसराइल ने ऐसा कुछ किया, जिस से तेरान में पोहराम मच गया आदी रात को इसराइल वार रूम ने ये मेसिच सोचल मीडिया पर पोस्ट कर तेरान को थ्रेट से अलर्ट भी कर दिया है इरान में साइबर एटैक हुआ इस अटैक के माइने क्या है कि एरान में सब कुछ इजराइल कंट्रोल कर सकता है डीटेल डरावनी है इसराइल के दुश्मनों के लिए भयानत जानेंगे नेतन याहू का मोस्ट पाउफुल वार प्लैन 200 मिसाइल हमलों के बाद का पूरा ब्ल ऐसे मिसाइल और रॉकेट प्रोजेक्टाइल होते हैं जो बासिंदे जो यहां के हैं इसराइली उनके घरों तक पहुच जाते हैं अब आप देखिए तस्वीर कि जो यहां पर मिसाइल गरी उसकी वज़े से यह जो सोलर सिस्टम है पानी गरम करनी के लिए बेसिकली यह सोलर लिए ने हाइफा को बेहसाब रॉकेट से च्छलनी कर दिया है रॉकेट स्ट्राइक देर रात में शुरू हुई और भोर तक इसराइल को धुलसाती रही जब हाइफा में रॉकेट फट रहे तब बेरूत में भी बारूदी धमाके से धर्ती धर्रा रही थी बेरूत के दूसरे साइड से आपको दिखाने के कोश्च करूँगा यह आप देख सकते हैं यहां की गाडियां किस तरीके से बरबाद हुई है क्योंकि यहां पर लगातार इसराइल की तरफ से सिट्राइक्स की जा रही है और यहां पर इसराइल को लगा था कि हेजबुला के कमांडर इस एरिया में है और जहां पर भी उनको कोई इनफॉर्मिशन मिलती है वो उन ही इलाकों को बरबाद कर देते हैं और यह आप देख सकते हैं कि यह बिलकुल बड़े पैमाने पर यहां तबाही हुई है जहां पर भी आप नजर दोड़ाएंगे वहां पर तबाही दिख रह है आईडियफ ने 22 इलाके खाली कर अलवली सागर की तरफ भाग जाने का फरमान सुनाया है दक्षडी लिबनान में इसराइल ने तूफानी हमले शुरू कर दिये हैं इसराइल ने लिबनान के माईसरा केसरवेन पर भीशन हमले किये हैं दक्षडी लिबनान के बारजा में के भी आईडियेफ ने जंगी जेट से बेहसाब बंबरसा हैं उधर बेरूत में भी इसराइल बारूत की मात्रा कम नहीं पढ़ने दे रहा है इस बीद बेरूत में मारे गए हिस्बुल्ला के टॉप कमांडर और इरान के कमांडर के शबों के शिनाख भी हो गई है इरान की इ तबाही हुई है यहां पर मैं यहां से दिखाने की कोशिश करूँगा आपको के यहां पर रॉकेट गिरे हैं और रॉकेट की वज़ा से आप देख सकते हैं बिल्डिंग्स में यहां पर क्या तबाही हुई है सब कुछ बिखरा पड़ा है और कई लोगों की मौत हुई है इस हमले में और लगातार इसराइल की तरफ से रोकेट्स दागे जा रहे हैं और हिजबुल्ला की तरफ से भी अटाक किये जा रहे हैं। बेरूत की बरबादी की तस्वीरे इरान के संसत के अध्यक्ष मुहम्मद बागेर गालिबफ ने भी महसूस की। का युद्ध में साथ देने का एलान किया है। अपने बाशन के बाद गालिबफ ने लिबनान के कारवाहक पुदान मंतरी नजीब मिकाती से मुलाकात की है। इस बैठक के बाद हिजबुल्ला के मीडिया आफिसर हर्ज मुहम्मद अफीफ ने ने नितनियाहू को डारेक्ट दी है। इसराइल ने साइबर अटैक के थ्रिलर आक्शन से तेहरान की टेंशन बढ़ा दिये। इसराइल का साइबर हमला शुरू हो चुका है। जो की हर गुजरते दिन बड़ा और विस्पोटक होता जाएगा। इरान के साइबर स्पेस के पूर्फ सचिप फिरोजबादी ने इ इसराइल ने साइबर अटैक के बाद इसराइल की साइबर आरमी बेजोड मानी जाती है। इसलिए साइबर अटैक के बाद इरान ने बड़े फैसले देने शुरू कर दिये हैं। इरान के सभी हत्यारों को हैक कर इसराइल इरान से बदला लेना शुरू कर सकता है। इसराइल के हाथ अगर इरान की मिसाइल सिस्टम की चाबी होगी तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि युद्ध का नतीजा क्या होगा। इसराइल से मिले जटके के बाद अमेरिका ने भी इरान पर करारा प्रहार किया है। अमेरिका ने इरान पेट्रोलियम कारुबार से जुड़े छे संस्थाओं पर प्रतिबंद लगाया है। अमेरिका ने इरान के 6 जहाजों को ब्लॉक्ट प्रॉपटी के रूप में पहचान भी की है इरान की 10 वित्ते संस्थाओं पर अमेरिका ने बैन लगाया है इनके 17 जहाज के कारुबार भी ठप कर दिये गए है इरान पर मैक्सिमम प्रेशर बना हुआ है इसराइल कभी भी एक अक्तूबर का बदला लेना शुरू कर सकता है अमेरिका इसी ताक में बैटा है कि इसराइल इरान को दहलाए और पिर सूपर पावर शिया आर्क पर अपना टोटल कंट्रोल जमा ले लेकिन इरान भी जुकने को तैयान नहीं इसराइल मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इरान अपनी सेना लेबनान में उतार सकता है मुहम्मद बागेर गालिबफ की बेरूत विजिट को इसी वार प्लान का सिगनल बताया जा रहा है लेबनान में इरान के आने भर की देर है फिर आरपार का युद्ध शुरू होगा जिसमें सभी लिमिट क्रॉस होनी तैय है इसी के साथ स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही नमस्कार